दोस्तों क्या आप कभी delta pokemon के बारे में सुने हैं या तो कभी देखे हैं? स्वागत है आपका दोस्तों screen point में, और आज हम बात करने वाले हैं आखिर ये delta pokemon कैसे होते हैं और ये क्या होते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बस इतना बताना चाहते हैं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों Subscribe करें ताकि हम आप तक ऐसे ही ऑसम कंटेंट पहुंचाते रहें। दोस्तों पहली वीडियो में पूछा गया क्वेश्चन का सही जवाब है मोहनलाल, और इसका सबसे पहला जवाब दिए हैं pokevenger जी ने, जिन्होंने दोस्तों एक बहुत ही औसम सा डीपी रखा हुआ है ऐश और पिकाचू का। और आज का सवाल है,
ये कौन सा पोकेमॉन है?
दोस्तों आप में से कई delta pokemon के बारे में सुने होंगे और कुछ लोग नहीं सुने होंगे, लेकिन क्या आप कभी जानने का कोशिश किए हैं कि आखिर ये delta pokemon कैसे होते हैं और आखिर delta pokemon किस टाइप के पोकेमॉन होते हैं? तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए इन सभी सवालों का जवाब लेके आए हैं। सभी चीज़ अच्छे तरीके से जानने के लिए ये वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों delta pokemon को सबसे पहले पोकेमॉन इंसर्जेंस के गेम में इंट्रोड्यूस किया गया था। delta pokemon एक स्पेशल तरह के पोकेमॉन होते हैं जिनका टाइप और अपीयरेंस नॉर्मल टाइप और अपीयरेंस से थोड़ा अलग होता है। delta pokemon साइंटिस्ट के आइडिया के ऊपर बेस्ड होते हैं। साइंटिस्ट नॉर्मली इस चीज़ में आइडिया लगाते हैं कि पोकेमॉन को और भी ज़्यादा कैसे परफेक्ट बनाया जाए। अगर आपको समझ में नहीं आया तो दोस्तों कोई बात नहीं, इसको और थोड़ा सरल भाषा में समझने का कोशिश करते हैं। अगर देखा जाए तो delta pokemon स्पेशल पोकेमॉन के क्लास में आते हैं। delta pokemon को नॉर्मली पोकेमॉन इंसर्जेंस के गेम में पाया जाता है, जिनका टाइप और कलर थोड़ा अलग होता है। अगर हम नॉर्मल पोकेमॉन को देखते हैं तो delta Pokemon normally modify Pokemon होते हैं, यानी थोड़े अपग्रेडेड पोकेमॉन होते हैं। लेकिन delta pokemon में से कुछ पोकेमॉन फेकमॉन होते हैं और कुछ पोकेमॉन डेल्टा प्रजाति के ऊपर बेस्ड होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाए तो रियल वर्ल्ड का डेल्टा प्रजाति का एक एग्जाम्पल व्हाइट टाइगर हो सकता है। जनरली देखा जाए तो डेल्टा प्रजाति फिर से रिकलर हुए रहते हैं। दोस्तों delta pokemon कभी भी कोई पोकेमॉन के साथ प्रजनन प्रक्रिया नहीं कर सकते। delta pokemon और नॉर्मल पोकेमॉन का अगर हम बेस स्टेट देखें तो हमें लगभग सेम ही देखने को मिल जाता है और इनका टोटल एबिलिटीज भी लगभग सेम ही रहता है, बस कुछ कुछ एबिलिटीज को छोड़ के। अगर हम देखें तो बहुत सारे डेल्टा पोकेमॉन्स हैं, जैसे कि दोस्तों delta Aerodactyl, delta Blastoise, delta Charizard, delta Snorlax, delta Pinsir, delta Machamp और बहुत सारे पोकेमॉन्स हैं। अगर हम delta pokemon और पोकेमॉन के ओरिजिनल फॉर्म के बीच में डिफरेंस का बात करें तो मेनली कलर का बहुत ही बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। ये सब चेंजेस आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ में आएगा जब दोस्तों हम पोकेमॉन का एग्जाम्पल लेके आपको समझाएंगे, और हम एग्जाम्पल के लिए चारिज़ार्ड और delta charizard को चुने हैं।
दोस्तों अगर हम चारिज़ार्ड का ओरिजिनल फॉर्म और delta charizard में चेंजेस देखें तो सबसे पहले हमें इन दोनों का टाइप्स में चेंजेस देखने को मिल जाता है। अगर हम नॉर्मल चारिज़ार्ड को देखते हैं तो ये फायर और फ्लाइंग टाइप पोकेमॉन है, जबकि दोस्तों delta charizard एक घोस्ट और ड्रैगन टाइप delta pokemon है। नॉर्मली देखें तो चारिज़ार्ड दो मेगा एवोल्यूशन फॉर्म में इवॉल्व हो सकता है, मेगा चारिज़ार्ड एक्स और मेगा चारिज़ार्ड वाई। लेकिन दोस्तों वहीं दूसरी तरफ delta charizard का देखें तो इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही मेगा एवोल्यूशन हो सकता है, जिसका नाम मेगा delta charizard है। नॉर्मल चारिज़ार्ड और delta charizard में हमें ह्यूज कलर का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। नॉर्मल चारिज़ार्ड में ऑरेंज कलर और अंदर की तरफ थोड़ा क्रीमी कलर देखने को मिल जाता है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर हम delta charizard का देखें तो इसका थोड़ा डार्क ब्लू और थोड़ा बैंगनी कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर हम बेस स्टेट का देखें तो नॉर्मल चारिज़ार्ड और delta charizard दोनों का ही बेस स्टेट जैसे कि दोस्तों HP, attack, defence, special attack, special defence और स्पीड सेम ही देखने को मिल जाता है। ओवरऑल देखा जाए तो पोकेमॉन का नॉर्मल और डेल्टा फॉर्म के बीच में काफ़ी हमें चेंजेस देखने को मिल जाता है, जैसे कि दोस्तों टाइप में चेंजेस, फॉर्म में चेंजेस, कलर में चेंजेस। लेकिन बेस स्टेट में हमें बहुत ही ज़्यादा कम या तो दोस्तों हम कह सकते हैं कुछ भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। लास्टली delta pokemon को हमें सिर्फ और सिर्फ गेम में ही देखने को मिल जाता है, जिसका नाम पोकेमॉन इंसर्जेंस है। और हम आपको ये बता देना चाहते हैं कि ये गेम पूरी तरीके से ऑफिशियल गेम नहीं है, यानी दोस्तों ये गेम ऑफिशियल में नहीं गिना जाता। तो दोस्तों यही था डेल्टा पोकेमॉन्स के बारे में। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा Comment Box पे जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो Please ये वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा और हम आप तक ऐसे ही ऑसम कंटेंट पहुंचाते रहेंगे। तो दोस्तों हम उससे वापस मिलते हैं किसी दूसरे नए वीडियोस में।